साल 2023 bollywood फिल्मों के लिए एक कमबैक की तरह साबित हुआ। इस साल की शुरुआत में ही शाहरुख खान ने अपनी मूवी pathan से bollywood में एक धमाकेदार ओपनिंग की और फिर उसके बाद तो इस मूवी ने एक के बाद एक करके सारे बड़े रिकॉर्ड अपने नाम किए। देखते ही देखते pathan movie ने हिंदी बेल्ट में 500 करोड़ और वर्ल्ड वाइड 1000 करोड़ से ज्यादा कमा लिए। शाहरुख खान की pathan के सामने कई मूवी रिलीज हुई, पर कोई भी उसका सामना नहीं कर सकी। bollywood के बड़े खिलाड़ी जहां pathan के सामने टिक नहीं सके, वही लोगों को ये नहीं पता था कि bollywood का एक और जाना माना खिलाड़ी अपने कम बैक के इंतजार में था। और फिर सामने आए sunny deol। अपनी मूवी gadar 2 के साथ रिलीज होते ही sunny deol ने इस मूवी से bollywood में एक बड़ा धमाका किया। sunny deol की gadar 2 एक धमाकेदार सीक्वल मूवी है जो फिल्म इंडस्ट्री में तहलका मचा रही है। क्या आप तैयार हैं इस खास मुकाबले की कहानी देखने के लिए? पर आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें। तो चलिए शुरू करते हैं। अब जब पहला हफ्ता गुजर चुका है, gadar 2 ने कमाई के मामले में तहलका मचा दिया है। gadar 2 ने कुल मिलाकर दो सौ चौरासी करोड़ रुपए कमाए हैं। sunny deol के प्रिय फैंस ने उनके साथ खड़े होकर बड़ा इतिहास बनाया है। लेकिन अगर बात शाहरुख खान की pathan की करें तो कमाई के मामले में pathan अभी भी बहुत आगे नजर आती है। pathan ने बड़ी छुट्टी का फायदा उठाते हुए 9 दिनों में 351 करोड़ रुपए कमाए। यह सच में मामूली बात नहीं है। pathan ने तेलुगु में 9 करोड़ और तमिल में 4 करोड़ कमाए। इससे उसकी भारतीय बाकी कमाई 9 दिनों में 364 करोड़ रुपए हो गई। gadar 2 के सामने पहले सप्ताह के हिसाब से दोनों मूवी की कमाई में सिर्फ 80 करोड़ का अंतर है। pathan की 7 दिनों की कमाई की ओर देखें तो उसने पहले ही 317.5 करोड़ कमाए थे। बावजूद gadar 2 के दो सौ चौरासी करोड़ मुकाबला काफी टक्कर का था। 33.50 करोड़ के अंतर के साथ pathan आगे बनी रही। इसके बाद जब धूल बिखरेगी और आंकड़े सामने आएंगे तो पता चलेगा कि किस मूवी ने बाजी मारी। जिस रफ्तार से gadar 2 आगे बढ़ रही है, कुछ भी बोलना मुश्किल है। gadar 2 का जोश आसमान छू रहा है, लेकिन अभी pathan को इतनी आसानी से हराना मुश्किल लगता है, क्योंकि अगर gadar 2 हिंदी बेल्ट में 500 करोड़ से अधिक कमा के pathan का रिकॉर्ड तोड़ भी देती हैं, फिर भी वर्ल्ड वाइड 1000 करोड़ से ज्यादा कमाना फिलहाल मुश्किल नजर आता है। क्या gadar 2 pathan का रिकॉर्ड तोड़ पाएगी या फिर pathan का रिकॉर्ड खुद शाहरुख खान ही अपनी अगली मूवी jawan से तोड़ेंगे? ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन एक बात तो साफ है, box office का असली किंग कौन है ये बात सब जानते हैं।
<laughs>